हेलो फ्रेंड्स, मैं Pankaj, welcome to crazy GK trick. तो देखिए आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है फ्रेंड्स। आज के इस वीडियो में हम 2021 और 22 की सभी Important Books और उनके ऑथर पर यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। और इसके अलावा कोई भी book किससे रिलेट करती है या फिर किसकी बात करती है, इसको भी यहाँ पर हम डिटेल में जानने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है तो Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर जाकर आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में चर्चा में रही एलिफेंट इन द वॉम्ब नामक पुस्तक किस अभिनेत्री द्वारा लिखी गई? तो ये अभिनेत्री है फ्रेंड्स कल्कि कोचलिन। काफी फेमस अभिनेत्री और मॉडल है फ्रेंड्स, जिन्होंने हाल ही में एलिफेंट इन द वॉम्ब पुस्तक को लिखा है। अब एक्चुअल में ये book किससे रिलेट करती है? तो देखिए ये प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं के पोषण पर बेस्ड पुस्तक है। इसके अलावा प्रेगनेंसी के टाइम पीरियड में जो महिलाएं हैं उनकी मेंटालिटी कैसी होती है, उनकी मानसिकता कैसी हो जाती है, इसके बारे में ये book जिक्र करती है। एलिफेंट इन द वॉम्ब कल्कि कोचलिन की पुस्तक है। आंसर डी यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए आपको नाम से ही समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर ज्ञान की देवी सरस्वती की बात की गई है या फिर सरस्वती देवी के द्वारा दिए गए गिफ्ट की बात की गई है। ये जो पुस्तक है एक भारतीय लेखिका और पूर्व पत्रकार कविता काने के द्वारा लिखी गई है। कविता काने ने सरस्वती's गिफ्ट नाम की पुस्तिका लिखी है। कविता काने। हाल ही में चर्चा में रही believe what life and cricket taught me नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये पुस्तक देखिए भारत के प्रसिद्ध क्रिकेटर सुरेश रैना के द्वारा लिखी गई है। इस book में सुरेश रैना ने अपनी क्रिकेट जर्नी के बारे में बताया है। इसके अलावा इन्होंने ये भी बताया है इस book में कि उन्हें अपनी क्रिकेट जर्नी के दौरान किन-किन चुनौतियों का सामना करना पड़ा था और क्या-क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी थी। तो believe what life and cricket taught me Suresh Raina की पुस्तक है। Answer A. निम्नलिखित में से किसके द्वारा the queen of Indian pop the authorised biography of Usha Uthup पुस्तक लिखी गई है? पहले तो देखिए ये जान लेते हैं कि ये पुस्तक किसके जीवन पर बेस्ड है। तो नाम से ही आपको समझ में आ जाएगा कि ये मशहूर भारतीय सिंगर उषा उथुप की जीवनी है। ये एक पॉप आइकन है फ्रेंड्स, जिन्होंने 2020 में गायकी के क्षेत्र में 50 साल पूरे किए हैं। तो इनकी इस उपलब्धि के कारण the queen of Indian pop Vikas Kumar Jha के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। वैसे इन्होंने इस पुस्तक को देखिए हिंदी में उल्लास की नाव के नाम से लिखा था। अब इसका इंग्लिश में translation the queen of Indian pop के नाम से उषा उथुप की बेटी सृष्टि झा ने किया है, लेकिन मूल उपन्यास विकास कुमार झा के द्वारा लिखा गया है।
आंसर सी हो जाएगा। The queen of Indian pop, the authorised biography of Usha Uthup, Vikas Kumar Jha की पुस्तक है। क्लियर? आई होप यहाँ तक के क्वेश्चन आपको इजीली समझ में आ गए होंगे फ्रेंड्स। आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है। देखिए, Crazy GkTrick के Root Application पर अब आप सभी के लिए सभी सब्जेक्ट की लाइव क्लासेस भी अवेलेबल है। आप प्ले स्टोर से जाकर Root Application को डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर आपको सभी सब्जेक्ट की इंडिविजुअली लाइव क्लास अवेलेबल हो जाएगी। इसके अलावा देखिए, जल्द ही हमारा एसएससी का लाइव बैच भी शुरू होने वाला है। आप Root Application पर विजिट करके इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए, जब प्ले स्टोर से आप Root Application को डाउनलोड करेंगे फ्रेंड्स, तो ऊपर दिए गए तीन डॉट में आपको फ्री टेस्ट का ऑप्शन दिया गया है। वहां पर आपको डेली Current Affairs की पीडीएफ फ्री अवेलेबल है और इसके अलावा सभी टेस्ट भी आपको फ्री अवेलेबल करवा दिए गए हैं। तो आप Root Application को डाउनलोड करके एप्लीकेशन के इस फ्री बेनिफिट का उपयोग कर सकते हैं। ओके, आई होप आपको अपडेट अच्छा लगा होगा। वापस हमारे क्वेश्चन पर आ जाते हैं। क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास प्रीति शिनॉय द्वारा लिखा गया है? तो देखिए फ्रेंड्स, इन चारों में से a place called home Preeti Shenoy द्वारा लिखा गया उपन्यास है। देखिए, प्रीति शिनॉय भारत के सभी फेमस राइटरों में गिनी जाती है फ्रेंड्स, और फोर्ब्स की सूची में सौ प्रभावशाली महिलाओं में इनका नाम सम्मिलित है। इनकी पुस्तक में देखिए, कर्नाटक के एक गांव में एक कॉफी एस्टेट की एक कहानी दर्शाई गई है, जिसके मूल में एक महिला नायक को दर्शाया गया है। तो अब place called home Preeti Shenoy की पुस्तक है। आंसर सी। पुस्तक listen to your heart the London adventure किसके द्वारा लिखित है? तो देखिए, यहाँ पर इजी शॉर्ट ट्रिक से आपको याद करवा देता हूं ये क्वेश्चन में। देखिए, आपको पता है कि एडवेंचर सबसे ज्यादा कौन सा फिल्म कैरेक्टर करता है, तो ये करता है जेम्स बॉन्ड। सुना होगा आपने इनका नाम। तो अब ये जो पुस्तक है listen to your heart the London adventure उसी व्यक्ति द्वारा लिखी गई होगी जिसके नाम में आपको बॉन्ड शब्द देखने को मिल जाएगा। तो देखिए, Ruskin Bond, listen to your heart the London adventure Ruskin Bond की पुस्तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, श्रीराम चोलिया द्वारा लिखित पुस्तक कौन सी है? तो ये पुस्तक है friends crunch time Narendra Modi national security. इस पुस्तक का विमोचन हाल ही में नई दिल्ली में इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में भारत की विदेश राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी के द्वारा किया गया था। अब ये पुस्तक एक्चुअल में किस पे बेस्ड है? तो देखिए, ये बुक चीन और पाकिस्तान के साथ संकट के दौरान पीएम मोदी के डिसीजन पर बेस्ड है कि उन्होंने इसे निपटाने के लिए या खत्म करने के लिए कैसे कैसे डिसीजन लिए हैं। और इसके अलावा ये भारत के बाहर जितने भी भारतीय विरोधी है उनसे होने वाले खतरों से बचाने के लिए भारतीय जनता को आगाह करती है। तो crunch time Narendra Modi national security Shriram Chaulia के द्वारा लिखित पुस्तक है।
Answer A. Queen of fire के लेखक कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, काफी सुर्खियों में रही है फ्रेंड्स ये book. क्वीन ऑफ फायर को देविका रंगाचारी ने लिखा है। अब एक्चुअल में देखिए ये जो पुस्तक है भारत की फ्रीडम फाइटर रानी लक्ष्मीबाई के रूल के बारे में बताती है। इस पुस्तक में बताया गया है कि रानी लक्ष्मीबाई की सैन्य क्षमता कैसी थी, उन्होंने कैसे अपने सैनिकों को बहुत ही अच्छी तरीके से कंट्रोल किया और अपने साम्राज्य पर रूल किया। इस पुस्तक में ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ रानी लक्ष्मीबाई के विद्रोह और उनसे होने वाली क्रांति का भी जिक्र किया गया है। तो क्वीन ऑफ फायर देविका रंगाचारी की पुस्तक है, जो कि फ्रीडम फाइटर झांसी की रानी से संबंधित है। निम्नलिखित में से किस पुस्तक के लेखक अश्विनी श्रीवास्तव हैं? तो अश्विनी श्रीवास्तव की सबसे पहले बात कर लेते हैं। इनका जन्म देखिए मध्य प्रदेश के भोपाल में हुआ था और ये भारत के एक फेमस पत्रकार और लेखक हैं। डिकोडिंग इंडियन बाबूडोम अश्विनी श्रीवास्तव की पुस्तक है। इस पुस्तक में अश्विनी श्रीवास्तव ने भारत की जो नौकरशाही है, जो भी गवर्नमेंट सर्विस सेक्टर है, उसके बारे में जिक्र किया है और जनता के दृष्टिकोण से ये बताया है कि उन्हें नौकरशाही में किन-किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है और कैसे नौकरशाही में लेट लतीफ़ी के वो शिकार होते हैं। मतलब भारत की प्रशासनिक व्यवस्था का इस book में उन्होंने जिक्र किया है। डिकोडिंग इंडियन बाबूडोम अश्विनी श्रीवास्तव की पुस्तक है। तो आंसर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। हरीश मेहता द्वारा लिखित पुस्तक का नाम बताइए। तो हरीश मेहता जो कि ऑनवर्ड टेक्नोलॉजीज लिमिटेड के देखिए संस्थापक और कार्यकारी अध्यक्ष हैं, इनके द्वारा लिखित पुस्तक का नाम द मार्विक इफेक्ट है। The Marvik effect Harish Mehta की पुस्तक है। ओके, इसके बाद अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। पुस्तक tiger of Dras captain Anuj Nayyar 23 Kargil hero किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए नाम से आपको ये तो समझ में आ गया कि ये कारगिल वॉर के हीरो अनुज नैयर की कहानी कहती है। अनुज नैयर 1993 के कारगिल युद्ध में भारत के द्रास सेक्टर को सेव करने की कोशिश में शहीद हो गए थे। इन्होंने कारगिल वॉर को जीतने में काफी अहम भूमिका का निर्वहन किया था। इनकी इस उपलब्धि के कारण इन्हें सन 2000 में सर्वोच्च वीरता पुरस्कार महावीर चक्र इनकी मृत्यु के बाद दिया गया था। इन पर बेस्ड पुस्तक टाइगर ऑफ द्रास संयुक्त रूप से मीना नैयर और हिम्मत सिंह शेखावत के द्वारा लिखी गई है। तो यहाँ पर बी और सी दोनों सही हो जाएंगे। मीना नैयर और हिम्मत सिंह शेखावत ने मिलकर टाइगर ऑफ द्रास पुस्तक को लिखा है, जो कि वीर सेना नायक अनुज नैयर की कहानी पर बेस्ड है।
हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए चयनित होने वाला पहला हिंदी उपन्यास कौन सा है? काफी सुर्खियों में रहा है फ्रेंड्स, क्योंकि ये देखिए पहला ऐसा उपन्यास है जिसे अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार हिंदी भाषा के लिए दिया गया है। यह पुस्तक है Tomb of Sand. Tomb of Sand पुस्तक को गीतांजलि श्री के द्वारा लिखा गया है। यह भारत की हिंदी भाषा की पहली ऐसी पुस्तक है जिसे अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। टॉम्ब ऑफ सैंड किसके द्वारा लिखित है ये भी याद रखिएगा, गीतांजलि श्री की पुस्तक है। इसके बाद देखिए, पद्म पुरस्कार विजेता पूर्व सीएजी विनोद रॉय ने हाल ही में कौन सी पुस्तक लिखी है? तो देखिए विनोद रॉय की अगर हम बात करें तो ये भारत के पूर्व सीएजी रह चुके हैं। Not just a night watchman my innings with BCCI Vinod Roy की पुस्तक है। विनोद रॉय देखिए जब बीसीसीआई में अधिकारी के पद पर 33 महीने रहे थे तो बीसीसीआई के साथ उनके जो अनुभव है उसके बारे में इस बुक में उन्होंने बताया है और बीसीसीआई को लेकर कुछ बड़े खुलासे विनोद रॉय ने अपनी पुस्तक में किए हैं। Not just a night watchman my innings with BCCI Vinod Roy की पुस्तक है। आंसर ए हो जाएगा। भारतीय लेखक प्रेम रावत द्वारा लिखी गई पुस्तक कौन सी है? तो देखिए प्रेम रावत जो कि एक विश्वविख्यात आध्यात्मिक गुरु है फ्रेंड्स, इन्होंने हर व्यक्ति को अपनी आध्यात्मिक क्षमता को समझने के उद्देश्य से और शांति का अनुभव करने के उद्देश्य से हियर योर सेल्फ नाम की पुस्तक लिखी है। Here your self Prem Rawat की पुस्तक है, जिस बुक में इन्होंने ऑलमोस्ट मेडिटेशन के बारे में बताया है। Here your self Prem Rawat की पुस्तक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किसके द्वारा लीडर्स पॉलिटिशियन सिटीजन्स पुस्तक लिखी गई है? तो देखिए ये जो पुस्तक है फ्रेंड्स राशिद किदवई के द्वारा लिखी गई है। इस पुस्तक में देखिए भारत की राजनीति को प्रभावित करने वाले 50 मोस्ट पावरफुल पर्सन्स की कहानियों को इंक्लूड किया है, इसीलिए इस पुस्तक का नाम लीडर्स पॉलिटिशियन सिटीजन्स रखा गया है। किसकी पुस्तक है? राशिद किदवई की। Answer B. Gandhi's association the making of Nathuram Godse and his idea of India नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स गांधीज एसोसिएशन दिल्ली के पत्रकार धीरेन्द्र के झा के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। इस पुस्तक में इन्होंने नाथूराम गोडसे और ऐसे संगठनों के बारे में बताया है जिनकी आइडियोलॉजी के कारण नाथूराम गोडसे गांधी जी की हत्या करने पर विवश हुए थे। यह पुस्तक नाथूराम गोडसे की ऐसे संगठनों की पड़ताल करती है जिनका इफेक्ट इनके माइंड पर हुआ था। तो ये जो पुस्तक है धीरेन्द्र के झा के द्वारा लिखी गई है।
हाल ही में हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने डॉक्टर सोनाली फोगाट द्वारा लिखित कौन सी पुस्तक का विमोचन किया है? तो देखिए, डॉक्टर सोनाली फोगाट जो कि भारत की एक मशहूर टीवी सीरियल अभिनेत्री है फ्रेंड्स, इनके द्वारा लिखित पुस्तक अष्टांग योगा का हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने विमोचन किया है। तो अष्टांग योगा डॉक्टर सोनाली फोगाट की पुस्तक है और जैसा कि नाम से ही समझ में आ जाएगा कि इसमें योग की बात की गई है। Bose the untold story of an inconvenient nationalist नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो देखिए, बोस द अनटोल्ड स्टोरी ये पुस्तक मशहूर लेखक चंद्रचूर घोष के द्वारा लिखी गई है। इस पुस्तक में देखिए फ्रीडम फाइटर सुभाष चंद्र बोस के जीवन पर प्रकाश डाला गया है और स्वतंत्र भारत के विकास और सांप्रदायिकता पर सुभाष चंद्र बोस के विचार कैसे थे, इनके बारे में बताया गया है। तो Bose the untold story Chandrachur Ghosh की पुस्तक है। आंसर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में चर्चा में रही the legend of Birsa Munda नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो जनजाति नायक बिरसा मुंडा के जीवन पर देखिए the legend of Birsa Munda नाम की पुस्तक लिखी गई है, जो कि बिरसा मुंडा को एक श्रद्धांजलि है फ्रेंड्स। ये पुस्तक संयुक्त रूप से तुहिन एस सिन्हा और अंकिता वर्मा के द्वारा लिखी गई है। तो आंसर ए और बी दोनों हो जाएगा। बिरसा मुंडा की अगर हम बात करें तो देखिए ये जनजाति समुदाय को एकजुट करने वाले सेना नायक थे फ्रेंड्स, जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ जबरन धर्मांतरण और न्यायपूर्ण समाज की स्थापना के लिए जनजातियों को एकजुट किया था। तुहिन ए सिन्हा और अंकिता वर्मा ने मिलकर the legend of Birsa Munda नाम की पुस्तक इनके जीवन पर लिखी है। सेज विथ टू हॉर्न नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए इन्फोसिस फाउंडेशन की चेयरमैन और एक प्रसिद्ध लेखिका सुधा मूर्ति के द्वारा सेज विथ टू हॉर्न नाम की पुस्तक लिखी गई है। इस पुस्तक में देखिए हिंदू धर्म के देवी देवता, हिंदू धर्म के जो ऋषि हैं, उनकी कहानियों का उल्लेख किया गया है। मतलब पूर्ण रूप से ये एक माइथोलॉजिकल पुस्तक है। Sage with two horn Sudha Murty के द्वारा लिखी गई है। आंसर ए हो जाएगा। ओके, इसके बाद अगला क्वेश्चन देख लीजिए। चर्चा में रही भारतीय संविधान अनकही कहानी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए ये पुस्तक इसलिए भी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इस पुस्तक का विमोचन हाल ही में किया गया था और यह जो पुस्तक है राम बहादुर रॉय के द्वारा लिखी गई है। इस पुस्तक में भारतीय संविधान के अनछुए पहलुओं को या गुप्त पहलुओं को दर्शाया गया है। भारतीय संविधान अनकही कहानी राम बहादुर रॉय की पुस्तक है। हाल ही में चर्चा में रही गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? अब देखिए इनको तो आप सभी जानते हैं, तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये पुस्तक किससे रिलेट करती है। भारत के Olympic gold medalist Neeraj Chopra के जीवन पर गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा पुस्तक नवदीप सिंह गिल के द्वारा लिखी गई है। नवदीप सिंह गिल।
गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा नवदीप सिंह गिल की पुस्तक है। India Africa relations changing horizon नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो देखिए, आपको बुक के नाम से समझ में आएगा कि यहाँ पर इंडिया और अफ्रीका के रिलेशंस की बात की गई है। यह पुस्तक एक भारतीय राजनयिक राजीव भाटिया के द्वारा लिखी गई है। तो राजीव भाटिया ने Indian Africa relations changing horizon नाम की पुस्तक लिखी है। हाल ही में चर्चा में रही बिल गेट्स द्वारा लिखी गई पुस्तक का नाम बताइए। Very very important. Bill Gates का नाम आप सभी ने सुना है। ये विश्व के सबसे अमीर व्यक्तियों में गिने जाते हैं। इनके द्वारा देखिए हाल ही में how to prevent the next pandemic नाम की पुस्तक लिखी गई है। ये जो पुस्तक है ये बताती है कि देखिए कोविड नाइन्टीन के बाद अगर भविष्य में ऐसा कोई पेंडेमिक आ जाता है तो उस सिचुएशन में इंसान को कैसे तैयार रहना चाहिए और उस पेंडेमिक से कैसे निपटा जा सकता है, उन सभी के बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया है। तो how to prevent the next pandemic Bill Gates की पुस्तक है। आंसर ए हो जाएगा। ओके, इसके बाद सबसे लास्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं फ्रेंड्स। लास्ट क्वेश्चन देखिए, द ब्लू बुक नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो पहले तो इस पुस्तक का भी प्लॉट देख लेते हैं। ये भी देखिए कहीं ना कहीं कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की ही बात करती है। इस पुस्तक को भारतीय पत्रकार अमितावा कुमार ने लिखा है और इस पुस्तक में कोविड नाइन्टीन के दौरान देखिए अपने पर्सनल और सामूहिक जितने भी एक्सपीरियंस है उसे यहाँ पर साझा किया है। तो द ब्लू book Amitava Kumar की पुस्तक है, अमितावा कुमार। क्लियर? तो देखिए 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट books और उनके ऑथर जो कि आने वाली एग्जाम में हमसे पूछे जा सकते हैं, यहाँ पर हमने डिटेल में डिस्कस किए हैं। आई होप आपको ये सेशन पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद।